आजकल जो है ना, कोई भी धार्मिक त्यौहार बिना किसी बवाल के, बिना किसी तूफान के, बिना किसी झंझट के निपट जाए तो ये समझिए कि बहुत बड़ा अचीवमेंट है वो। क्योंकि इन दिनों जिस प्रकार का माहौल है, जिस प्रकार से माहौल बिगाड़ा जाता है, वो कोशिश करते हैं कि कोई ना कोई बवाल, कोई ना कोई जो है ना बखेड़ा खड़ा हो, खास तौर से धार्मिक मामलों में। इन दिनों भी एक त्यौहार चल रहा है, पूरे नौ दिन का त्यौहार, और नौ दिन के त्यौहार में एक खास वर्ग है वो चाहता है कि इन दिनों जो है तमाम लोग नॉनवेज यानी कि मीट मटन किसी भी प्रकार का कोई नॉनवेज न खाएं, यानी कि मांस न खाएं। अब दिक्कत ये है कि भाई इन्हीं दिनों क्यों? अगर आपके नज़र में वो गलत है, बुरा है, तो फिर सारे दिनों की बात करिए ना कि भाई हमेशा इस प्रकार की दुकानों को बंद कर दिया जाए, इस प्रकार की दुकानें लगने ही ना दी जाएं। लेकिन ख़ास बात तो यह है कि इस प्रकार की दुकानें किसी दूसरे धार्मिक, जैसा आप समझते हैं ना कि दूसरे धर्म के लोग ही इसे चलाते हैं, ऐसा नहीं है। सभी धर्म के लोग नॉन वेज यानी कि मीट की दुकानें चलाते हैं। और मछली की दुकानों में तो पूरा का पूरा एक मछुआरा समाज है वो इस पर पलता है। एक कसाई समाज है भारत में, जो खटीक समाज है, वो पूरी की पूरी तरह से उनकी जो इकोनॉमी है, उनका जो पूरा आर्थिक व्यवहार है, वो इसी के दम पर है कि वो मटन की दुकान लगाएंगे और वो इससे कमाई करेंगे। ये जो ऐसा नहीं कि ये लोग जो है वो धार्मिक लोग नहीं है, ये लोग पूजा पाठ नहीं करते। आप इनके भी दुकानों में भी आप जो है वो तमाम भगवानों की मूर्तियाँ, फोटोज, सारी चीज़ें वहाँ पर भी नज़र आती है, मटन और चिकन या इस प्रकार की मांस की दुकानों में भी। तो आप ये चाहते हैं कि चूंकि आप इन नौ दिनों में आप नहीं खाते हैं या आपने अपने आप को कंट्रोल कर रखा है कि इन नौ दिन आप नहीं खाएंगे, आप कोशिश कर रहे हैं कंट्रोल करने की, तो आप चाहते हैं कि दुकान भी बंद रहे, यानी कि कोई भी ना खाए। यानी आप अगर अपने आप को कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं तो ये आपकी समस्या है ना भाई। बाकी लोगों के लिए को आप इससे कैसे वंचित कर सकते हैं इन सब चीज़ों से? ये आप अपने आप को कंट्रोल कीजिए, इसी में आपकी परीक्षा है। और आप उस तरफ जाइए मत जिधर पे ये सारी दुकानें हैं। ऐसी कौन सी बात है जो आप उधर खींचे चले जाते हैं? तो देखिए ना, ये एक पार्षद हैं दिल्ली के, ये निकल पड़े हैं एक कांस्टेबल को लेकर तमाम दुकानों को बंद करवाने के लिए। किसके आदेश से? आखिर क्या सरकारी आदेश है? ऐसा नहीं है, लेकिन सिर्फ दादागिरी। तो दादागिरी के आधार पर ये चले हैं। और ऐसा सिर्फ यही नहीं, बहुत सारे शहरों में ऐसा होता है। कई लोग स्वेच्छा से बंद कर देते हैं, ठीक है बंद कर दें, लेकिन ज़बरदस्ती बंद करवाना ये तो गलत बात है। क्योंकि आप अगर नहीं खाना चाहते या आपके ऊपर आपने प्रतिबंध लगाया है पर्टिकुलर इन दिनों के लिए, तो वो आपकी समस्या है ना भाई। आपका मन क्यों नहीं आप कंट्रोल कर पाते हैं? आप क्यों चाहते हैं कि इन दिनों बंद रखा जाए ताकि वो आप उधर खींचे ना चले जाएं?
भाई ये आपकी समस्या है, बाकी लोगों की नहीं है। और ये जो स्थितियां हैं, ऐसा नहीं है कि जो जिस समाज की बात कर रहे हैं, पुजारी पंडे या फिर जो ब्राह्मण समाज है, ये लोग मांस मटन नहीं खाते या नहीं खाते। ये भारत में आधे से ज़्यादा जो इस पुजारी या पंडित या इस प्रकार कम्युनिटी के जो लोग हैं, ये लोग खाते हैं भाई। कोस्टल एरियाज़ में अगर देखें, बंगाल में देखें, साउथ में देखें, बहुत सारे क्षेत्र में वो लोग मांसाहार करते हैं। और बहुत पहले की अगर हम बात करें तो ब्राह्मणों ने मांसाहार कब छोड़ा, ये एक बहुत बड़े रिसर्च की बात है। इस पर रिसर्च हो चुकी है और इसका पूरा ब्यौरा मौजूद है। सिंधु सभ्यता के समय से ही प्राचीन भारत में गोमांस और जंगली सुअर का व्यापक रूप से सेवन किया जाता रहा है। वैदिक युग में पशु और गाय की बलि आम थी। 1500 से 500 ईस्वी के बीच देवताओं को मांस चढ़ाया जाता था और फिर उन्हें भोजन में परोस दिया जाता था। अब आज भी कश्मीरी पंडित अपने रोगन गोश्त के लिए ही लोकप्रिय हैं। मटन या बकरी के मांस को ग्रेवी में लाल मिर्च का प्रयोग कर पकाया जाता है। साथ ही बिहार, बंगाल और दक्षिण कोंकण में ब्राह्मण परिवार विभिन्न प्रकार की ताजी मछलियां खाते हैं। नेशनल सैंपल सर्वे के मुताबिक देश भर में मछली के बाद चिकन, मटन और फिर बाद में बीफ लोकप्रिय है। भारत में बयासी प्रतिशत से ज़्यादा लोग मांसाहारी हैं। पिछले साल की बात है जब इंडियन फूड डिलीवरी ऐप जो है स्विगी, इस पर चिकन बिरयानी सबसे ज़्यादा ऑर्डर की गई थी। यानी कि भारतीयों ने हर सेकंड पर दो चिकन बिरयानी का ऑर्डर किया था। तो आप जो हैं अपनी पसंद को ज़बरदस्ती किसी पर लादें, ये बात थोड़ी सी अजीब सी लगती है और हास्यास्पद भी लगती है। बहुत हंसी आती है कि आप जो है अपने आप को कंट्रोल नहीं कर पाते हैं। इस कारण से इन दिनों चाहते हैं कि ये दुकानें बंद रहें, है ना।